फ्रेंड्स, इंडिया की सबसे सेफ Premium Hatchback सेगमेंट की कार जो कि सबसे ज़्यादा पसंद की गई है और अब उस कार में कंपनी ने CNG ऑप्शन भी प्रोवाइड करवा दिया है। तो फ्रेंड्स, मैं बात कर रहा हूँ Tata Altroz iCNG Variant की, जो कि हाल फिलहाल में टाटा ने लॉन्च किया है CNG में, मतलब इस कार को CNG में आपको प्रोवाइड करवा दिया है। तो जो लोग CNG का वेट कर रहे थे उनका इंतज़ार जो है वो अब ख़त्म हो चुका है। और फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि टाटा ने इससे पहले iCNG जो लॉन्च की थी वो टाटा टियागो और टिगोर में करी थी, लेकिन अब जो है वो इसको अल्ट्रोज़ में भी टाटा ने इंट्रोड्यूस कर दिया है या लॉन्च कर दिया है। और फ्रेंड्स, सबसे अच्छी बात जो है टाटा की वो ये है कि ये अपने राइवल्स की तरह एक दो वेरिएंट ही CNG में प्रोवाइड नहीं करवाती, लगभग अच्छे ऑप्शंस जो हैं वो आपको चार पाँच छः ऑप्शन जो हैं वो आपको मिल जाते हैं CNG variants के। और फ्रेंड्स, बात की जाए सेफ्टी की, तो जैसे ही टाटा का नाम आता है तो इसकी सेफ्टी तो हमें टॉप नॉच मिलती है, ना ही इसकी बॉडी ही हमें सॉलिड मिलती है, जबकि सेफ्टी फीचर्स के साथ साथ इसका जो CNG सेटअप है वो CNG की जो फंक्शनैलिटी है या सेफ्टी को लेके इसका जो CNG सेटअप है वो काफ़ी अच्छा है। मतलब जैसे कि CNG वगैरह ब्लास्ट या लीकेज वगैरह हो जाता है तो वो इसमें आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। सेफ्टी को सबसे पहले टाटा ने रखा है, अपने कस्टमर्स की सेफ्टी वो सबसे पहले रखते हैं, इसीलिए उनको सेफ्टी किंग कहा जाता है। और कुछ लोग जो है वो इसीलिए टाटा में इन्वेस्ट करते हैं या टाटा की cars को पसंद करते हैं कि ये सबसे पहले सेफ्टी को अपना फॉरमोस्ट प्रायोरिटी रखते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं इस वीडियो में Tata Altroz iCNG variants की, जिसमें कि हम बात करेंगे कि इसमें आपको कितने वेरिएंट्स जो हैं वो मिल जाते हैं CNG में और उसकी Mileage क्या रहेगी, प्राइस जो है वो कितना इंक्रीज़ हुआ है, पेट्रोल और डीजल से CNG में जो प्राइस डिफरेंस है वो कितना है, Mileage कितनी प्रोवाइड करती है, Engine की पावर क्या रहेगी, वो सारी बातें जो हैं वो इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो, तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hello everybody and welcome back to our channel study autos and tech. और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि जो लोग Premium Hatchback सेगमेंट में CNG की तलाश में थे उनकी तलाश इस वीडियो में आपको पूरी होती हुई नज़र आएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इसमें मैं आपको सबसे पहले बता देता हूं कि इस कार में आपको टोटल छः वेरिएंट मिलेंगे CNG में। वो है XE base variant, फिर है XM plus, XM plus S, XZ, XZ plus S और XZ plus optional S CNG। ये आपके छः वेरिएंट आपको मिल जाएंगे। इस वीडियो में मैं आपके से बात करूंगा XE यानी base variant के बारे में, जिसमें हम बात करेंगे कि इसमें हमें कौन से कौन से फीचर्स मिल जाते हैं और क्या-क्या इसके base variant में हमें प्रोवाइड करवाती है कंपनी, कितनी इसकी Mileage है वो सारी इसमें बात करेंगे, प्राइस भी आपको लास्ट में बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके डायमेंशंस के साथ। डायमेंशंस में फ्रेंड्स इसमें कोई भी डिफरेंस आपको दे, नहीं देखने को मिलेगा। लेंथ है इसकी उनतालीस सौ नब्बे एम एम, विड्थ है सत्रह सौ पचपन एम एम, हाइट है इसकी पंद्रह सौ तेईस एम एम की और व्हील बेस है पच्चीस सौ एक एम एम का। बात की जाए ग्राउंड क्लियरेंस की तो एक सौ पैंसठ एम एम का अनलेडन ग्राउंड क्लियरेंस इसमें आपको मिल जाता है। और बूट स्पेस की बात की जाए तो 210 लीटर का बूट स्पेस इसमें आपको कंपनी प्रोवाइड करती है। कर्व वेट है इसका नौ सौ पैंसठ किलो का, ठीक है। बात की जाए अब ब्रेक्स की तो फ्रंट में आपको डिस्क मिल जाएंगे और रियर में ड्रम ब्रेक ही आपको मिलने वाले हैं। तो ये थे इसके डायमेंशंस और ब्रेक्स के बारे में। अब बात आती है कंफर्ट एंड कन्वीनियंस के फीचर्स की। उसमें आपको power steering, power windows front मिलेंगी, लेकिन जो रियर विंडोज़ हैं वो आपको पावर में नहीं मिलने वाली। उसके बाद एसी मिलेगा, हीटर मिलेगा, एडजस्टेबल स्टीयरिंग मिलेगा आपको जो कि टिल्ट एडजस्टेबल होने वाला है। Low fuel warning light, accessory power outlet, adjustable headrest मिलेंगे आपको। रियर सीट जो है वो आपको बेंच फोल्डिंग मिल जाएगी और दो ड्राइव मोड का ऑप्शन इसमें कंपनी प्रोवाइड करती है। तो ये थे इसके कंफर्ट एंड कन्वीनियंस के फीचर्स। अब बात आती है इंटीरियर फीचर्स की। इंटीरियर फीचर्स में आपको tachometer, electronic multi trip meter और जो फैब्रिक अपहोल्स्ट्री है वो मिलने वाली है। लेदर अपहोल्स्ट्री नहीं मिलेगी क्योंकि base variant है तो लेदर हम एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते। Digital clock, digital odometer, dual tone dashboard और 10.16 सेंटीमीटर की आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की जो डिस्प्ले है वो मिलने वाली है। तो ये थे इसके इंटीरियर्स के फीचर। अब बात आती है एक्सटीरियर फीचर्स की। एक्सटीरियर फीचर्स में आपको एडजस्टेबल हेडलाइट मिल जाएंगी, फॉग लैंप्स जो हैं वो आपको नहीं मिलने वाले, आप बाहर से लगवा सकते हैं। और, और आउटसाइड रियर व्यू मिरर जो है वो आपको मैनुअली एडजस्टेबल मिलेंगे, इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट नहीं कर सकते। लेकिन इसमें आपको व्हील कवर्स का ऑप्शन कंपनी देती है, व्हील कवर्स प्रोवाइड करवा के देती है। रियर स्पॉइलर मिल जाएगा जो कि इसके लुक को काफ़ी हद तक इन्हेंस कर देता है, मतलब बहुत अच्छी लगती है रियर स्पॉइलर के साथ। हेलोजन हेडलैम्प मिलेंगे और इसमें एडिशनली कंपनी कहती है कि बॉडी कलर्ड बम्पर्स और डोर हैंडल्स भी आपको बॉडी कलर्ड मिलेंगे। तो ये इसके एक्सटीरियर फीचर्स हैं जिससे कि आपकी कार जो है वो अच्छी दिखती है। अब बात आती है टायर साइज़ की फ्रेंड्स, तो टायर साइज़ का प्रोफाइल मैं आपको बता देता हूँ कंप्लीट, वो है 165 बाई एट्टी आर फोर्टीन इंच के आपको ट्यूबलेस रेडियल टायर जो है वो कंपनी प्रोवाइड करती है। तो ये थे इसके एक्सटीरियर और इंटीरियर सारे फीचर्स मैंने कवर किए। अब मेन बात आती है सेफ्टी की, जिसके लिए हम टाटा के पास जाते हैं। तो टाटा हमें base variant में क्या क्या प्रोवाइड करती है वो देख लीजिए। इसमें आपको सेफ्टी के लिहाज से A B S E B D मिल जाएगा, central locking, power door locks, child safety locks और दो एयरबैग मिलेंगे फ्रंट में, ड्राइवर और को driver side. Rear seat belt मिल जाएंगे, seat belt warning, door ajar warning, adjustable seats मिल जाएंगी जो कि आगे पीछे आप कर सकते हैं, लेकिन हाइट एडजस्टेबल आपको कोई भी सीट नहीं मिलेगी। Engine immobiliser, crash sensor, engine check warning, और एबीएस जो है वो आपको 9.3 वाला एबीएस मिलेगा जो ईबीडी के साथ होगा और कॉर्नर स्टेबिलिटी कंट्रोल के साथ आपको मिलेगा, जो कि एक काफ़ी अच्छा सेफ्टी फीचर है। इसके साथ स्पीड अलर्ट और speed sensing auto door locks भी आपको मिल जाता है base variant में ही। इसके बाद आपको आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट्स भी देखने को मिलेंगे, impact sensing auto door unlock भी मिल जाएगा और सीट बेल्ट जो मिलेंगे वो आपको प्रीटेंशन और फोर्स लिमिटर के साथ मिलेंगे। ये थे इसके सेफ्टी फीचर्स। और बात की जाए इसकी ग्लोबल एनकैप की, तो वो तो आपको पता ही है कि अल्ट्रोज जो है प्रीमियम सेगमेंट में सबसे सेफ हैचबैक आपको मिल जाती है टाटा की तरफ से। और 90 डिग्री डोर ओपनिंग जो है वो भी आपको मिल जाएगा, जिससे कि इनग्रेस और आउटग्रेस आपका बहुत ही अच्छे तरीके से हो सकता है। अगर आपके परिवार में, फैमिली में बुज़ुर्ग भी हैं तो वो भी अब अच्छे से बैठ सकते हैं, उतर सकते हैं, क्योंकि 90 डिग्री डोर ओपनिंग जो है वो काफ़ी कन्वीनियंट हो जाता है। बात की जाए इसके एंटरटेनमेंट पार्ट की, तो एंटरटेनमेंट में फ्रेंड्स आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, क्योंकि base variant है तो कोई भी आपको रेडियो वगैरह कुछ भी नहीं मिलेगा, वो आपको बाहर से एक्सेसरीज़ में लगवाना पड़ेगा। अब मेन बात आती है Engine की। अब Engine हमें कौन सा मिलता है और पावर कितनी प्रोड्यूस करके देगा, क्या पेट्रोल से ज़्यादा है कम है, वो मैं आपको पूरे इसके फीवर्स बता देता हूँ। तो इसमें आपको 1.2 लीटर का नेचुरल एस्पिरेटेड Engine मिलेगा, iCNG Engine, जो कि थ्री सिलेंडर Engine होने वाला है। पावर की बात करें तो 72.41 bhp की पावर प्रोड्यूस करके देगा 6000 आरपीएम पे, और टॉर्क होगा इसका 103 न्यूटन मीटर का 3300 आरपीएम के आसपास। तो फ्रेंड्स देखिए, पावर्स में जो है वो कोई भी फ़र्क नहीं है। iCNG लॉन्च की है कंपनी ने, लेकिन पावर में कोई भी आपको चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। उसी पावर के साथ जो पेट्रोल में आपको प्रोवाइड करती है कंपनी, वही Engine इसमें आपको मिलेगा और उसी में आपको सेम पावर का एहसास भी होगा। बात की जाए ट्रांसमिशन की, तो फाइव स्पीड का मैनुअल गियरबॉक्स आप इसमें आपको मिल जाएगा। अब फ्रेंड्स बात की जाए इसके फ्यूल टैंक की, यानी CNG इसमें आपको कितनी आप इसमें भरवा सकते हैं, तो 60 लीटर की CNG टैंक इसमें आपको मिल जाएंगे, डबल सिलेंडर मिलेंगे। और Mileage की बात की जाए तो 19.33 किलोमीटर पर केजी की Mileage जो है वो कंपनी प्रोवाइड करती है। तो फ्रेंड्स ये इसके Mileage और फ्यूल टैंक की बात हो गई, लेकिन अब मेन बात जो आती है वो है इसके प्राइसेस की, कि base variant की मैं बात कर रहा हूँ और डीजल से और पेट्रोल में ये मतलब base variant CNG का कितना डिफरेंस होता है वो आप देख लीजिए। XE का base variant यानी CNG का जो base variant XE start होता है सात लाख पचपन हज़ार चार सौ एक्स शोरूम न्यू दिल्ली के हिसाब से, और इसका टॉप वेरिएंट एक्स शोरूम जाता है दस लाख चौवन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का, ठीक है।
ये था एक्स शोरूम प्राइस। अब बात की जाए ऑन रोड प्राइस की, जो कि न्यू दिल्ली के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, वो है आठ लाख अड़तालीस हज़ार आठ सौ तैंतीस रुपये और टॉप वेरिएंट आपको मिलेगा बारह लाख बाईस हज़ार छः सौ उन्नीस रुपये का। तो ये इसका प्राइस है एक्स शोरूम और ऑन रोड। अब मैं बात करूँ कि आप सोच रहे होंगे कि पेट्रोल से कितनी महंगी है या सस्ती है, वो अब बात करते हैं। तो ऑब्वियसली पेट्रोल से CNG वेरिएंट जो है वो महंगा ही होता है। तो कितना महंगा है, वो है एक लाख चार हज़ार नौ सौ अड़तालीस रुपये, ये महंगा है पेट्रोल से। लेकिन बात की जाए इसके बेस वेरिएंट डीजल की, वो है एक्सी प्लस डीजल, तो उससे ये seventy nine thousand one hundred forty five rupees सस्ती है। मतलब एक्सी प्लस डीजल से X E C N G variant जो है वो इसका उनासी हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपये सस्ता है। तो फ्रेंड्स, ये थी इस कार के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, जिसमें हमने इसके जो स्पेसिफिकेशन है वो कवर की है हमें कि इंटीरियर्स में क्या मिल जाता है, एक्सटीरियर क्या है, कंफर्ट एंड कन्वीनियंस के फीचर्स क्या हैं, प्राइसेस क्या हैं, इंजन स्पेसिफिकेशन क्या है, वो सारी चीज़ हमने कवर की है। तो अब मैं आपको अपना पर्सनल ओपिनियन देता हूँ। तो अगर फ्रेंड्स आप अल्ट्रोज़ को सिलेक्ट किया है तो सबसे पहले आपके लिए एक थम्सअप है, क्योंकि आपने अपनी सेफ्टी को सबसे पहले रखा और सेफ्टी सबसे पहले फॉरमोस्ट प्रायोरिटी हमारी होनी चाहिए। ये हमें आपका बहुत अच्छा डिसीजन लगा कि आपने सेफ्टी को सबसे पहले रखा, टाटा की कार सेलेक्ट की। दूसरी चीज़ है कि अगर आपकी रनिंग जो है वो बिल्कुल मिनिमल सी है, यानी आप महीने में हज़ार से पंद्रह सौ किलोमीटर ही चलाते हैं कार को, तो आप पेट्रोल पे भी जा सकते हैं, जिससे कि आपको लगभग एक लाख पाँच हज़ार रुपये आपके बच जाएंगे। और Mileage जो वो लगभग इसकी सेम क्लेम करती है कंपनी, वो आपके चलाने पे डिपेंड है कि आप चलाते कैसे हैं। हाँ, CNG में थोड़ी सी बेटर Mileage आपको मिल जाती है, लेकिन फिर भी आपके एक लाख रुपए ये यहाँ बच जाते हैं। CNG भी ऑलमोस्ट सेम प्राइस पे आजकल चल रही है, पेट्रोल के आसपास ही CNG का प्राइस चलता है। लेकिन अगर आपकी रनिंग ज़्यादा है और आपको एक पावरफुल गाड़ी चाहिए तो आप इसके डीजल वेरिएंट में जाए, जो कि ज़्यादा महंगा नहीं है और इसका एक्सी प्लस डीजल है, उसमें आपके थोड़े से फीचर्स भी एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। तो लगभग एट्टी थाउजेंड का इस ये प्राइस डिफरेंस है, ये जस्टिफाइड है, तो आप डीजल पे जा सकते हैं अगर आपकी रनिंग ज़्यादा है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि सर रनिंग हमारी ऑन एन एवरेज है पंद्रह सौ के आसपास है, पंद्रह सौ किलोमीटर के आसपास, लेकिन हमें फिर भी CNG car प्रेफर करते हैं, हमारे यहाँ CNG की अवेलेबिलिटी काफ़ी अच्छी है और प्राइस वगैरह भी काफ़ी सही है, लाइन में भी नहीं लगना पड़ता है पेट्रोल पंप पे या CNG पंप पे, तो आप CNG वेरिएंट के साथ जा सकते हैं और वो भी XE के साथ, क्योंकि इसका जो बजट है वो साढ़े आठ लाख का है ऑन रोड का। तो आप इसमें जाके और इसमें आपको लगभग बीस से तीस हज़ार या मैक्सिमम अगर आपको अच्छी क्वालिटी की एक्सेसरी डलवानी है तो फिफ्टी थाउजेंड और लगेंगे। नौ लाख में आपकी एकदम टॉप मॉडल इसको आप बनवा सकते हैं, मॉडिफाई भी करवा सकते हैं, बाहर से एक्सेसरी, म्यूज़िक प्लेयर वगैरह सारी चीज़ लगा करके आपको ये नौ लाख में तैयार हो जाएगी CNG वेरिएंट।
तो फ्रेंड्स अगर आप CNG ही प्रेफर करते हैं तो आप इसके बेस मॉडल के साथ जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स यही था इस वीडियो में। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा है तो बिल्कुल लाइक कीजिए, इसको शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ जो कि CNG वेरिएंट जो है वो सर्च कर रहे थे किसी प्रीमियम सेगमेंट कार का, और सेफ्टी उनकी फॉरमोस्ट प्रायोरिटी है। अपनी फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ, सबके साथ शेयर कीजिए और अपना सजेशन और कोई भी करेक्शन हो, कोई भी और आप कुछ कहना चाहते हो तो हमें, या कोई क्वेश्चन है वो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम उसका जवाब ज़रूर देंगे। तो फ्रेंड्स चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks, have a good day.